Hello friends, welcome back to another video of TGT PGT LT grade geography. I hope आप शानदार होंगे और आपकी तैयारी शानदार चल शानदार चल रही होगी। डॉक्टर अब्दुल कलाम साहब ने कहा है, सपने सच हों इससे पहले आपको सपने देखने होंगे। इसका मतलब क्या है कि यदि आपको अपने सपनों को सच करना है तो आपको सपना देखना होगा, ठीक है। जब तक आप सपना नहीं देखेंगे तब तक आप उसको सच कैसे कर पाएंगे। तो चलिए, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में जो कि TGT PGT LT grade के लिए है, भूगोल की प्रैक्टिस सेट। पहला क्वेश्चन ले रहे हैं, पृथ्वी की सही आकृति कैसी है? इलिप्साइड, जियोइड, स्फेराइड या फिर इनमें से कोई नहीं थे। आकृति कैसी है? जियोइड है, ऑप्शन नंबर बी है, बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन एक सूर्य के विद्युत चुंबकीय विकिरण की लघुत्तम तरंग लंबाई के लंबाई से बृहत्तम तरंग लंबाई का सही अनुक्रम है? कौन सा अनुक्रम है? दृश्य प्रकाश तरंग, पराबैंगनी तरंग, रेडियो तरंग, इंफ्रारेड। पराबैंगनी, दृश्य, इंफ्रारेड या फिर रेडियो तरंग। तो कैसा क्रम है? पराबैंगनी है, पराबैंगनी तरंग है, दृश्य प्रकाश तरंग है, इंफ्रारेड है तरंग है और क्या है? रेडियो तरंग है, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए, भूगणितीय एवं भू भूभौतिकी के अंतर्राष्ट्रीय संघ के अनुसार भूपटल की औसत मोटाई कितनी है? 20 किलोमीटर, 40 किलोमीटर, 36 किलोमीटर या फिर 30 किलोमीटर। कितनी मोटाई है? यह मोटाई है 30 kilometre. Option number D correct हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया रासायनिक अपक्षय से संबंधित नहीं है? कार्बोनेशन, अपदलन, जलयोजन या फिर ऑक्सीकरण। कौन सी रासायनिक क्रिया अपक्षय से संबंधित नहीं है? यह है जो है, यह है अपदलन। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। रासायनिक अपक्षय की प्रक्रिया में कार्बोनेशन, जलयोजन, ऑक्सीकरण एवं विलयन शामिल है, जबकि अपदलन जिसको एक्सप्लोस एक्सप्लोजन बोलते हैं भौतिक अपक्षय क्रिया से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? भौतिक अपक्षय क्रिया से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन ले रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रह पृथ्वी के सबसे निकट है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, सॉरी बुध, शुक्र, मंगल, यूरेनस। तो कौन है? यह है शुक्र ग्रह। पूछा क्या गया? पृथ्वी से पूछा गया है, ना कि सूर्य से। यदि सूर्य से पूछता तो हमारा आंसर बुध होता, लेकिन किससे पूछा गया? पृथ्वी से। तो कौन सा है? शुक्र है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। जो क्रम है ग्रहों का, पहले बुध है, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। ठीक है, तो किससे पूछा गया? पृथ्वी के करीब कौन सा है? तो शुक्र है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है।
मोहोरोविसिक असंतता किन के बीच सीमा का निर्धारण करती है? महाद्वीपीय शेल्फ और महासागर पटल, दुर्बल दुर्बलता मंडल और स्थल मंडल, पर्पटी और ऊपरी प्रवार। तो मोहोरोविसिक असंतता किन के बीच में है? तो यह जो बीच में है यह है पर्पटी और ऊपरी प्रवार के बीच में। That is option number C will be correct. रासायनिक अपक्षय की कौन सी प्रक्रिया लोहे पर जंग लगने का कारण है? कार्बोनेटीकरण, ऑक्सीकरण, जलयोजन या फिर सिलिका पृथक्करण। क्या है? यह है ऑक्सीकरण। Option number B will be your right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन बालू पत्थर के रूपांतरण से निर्मित है? स्लेट, क्वार्ट्जाइट, संगमरमर या फिर क्वार्ट्ज। तो यह किससे संबंधित है? सबसे पहले आज देखिए देखते हैं, इसका तो आंसर है ऑप्शन नंबर बी क्वार्ट्जाइट। आइए कुछ आग्नेय चट्टान देख लेते हैं, कुछ चट्टानें और उनका रूपांतरित रूप देख लेते हैं। ग्रेनाइट, ग्रेनाइट का जो रूपांतरित रूप है वो नीस है। बेसाल्ट का एम्फीबोलाइट है। अब बात करते हैं अवसादी चट्टान की। बालू पत्थर ये होता है क्वार्ट्जाइट में, यही आपसे पूछा गया था। कोयला, कोयला का ग्रेफाइट में यानी कि हीरे में होता है। अब बात करते हैं कांतरी चट्टान की। स्लेट सिस्ट में होता है और सिस्ट का होता है फाइलाइट में। आपको याद रखना है। हरितगृह प्रभाव में कौन सी गैस सबसे प्रमुख है? Carbon dioxide that is C O two, chlorofluorocarbon इसको बोलते हैं सी एफ सी, या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर हीलियम। कौन सी है? यह है carbon dioxide, option number A बिल्कुल करेक्ट है। हरितगृह प्रभाव के प्रमुख स्रोत के रूप में carbon dioxide C O two gas प्रमुख है और सी एफ सी जो है ओजोन क्षरण के लिए उत्तरदायी है। बहुत सारे लोग सी एफ सी लगाएंगे लेकिन यह ओजोन क्षरण के लिए उत्तरदायी है। इसका ऑप्शन है ए बिल्कुल करेक्ट है, कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू। निम्नलिखित में से स्वमंडल होमोस्फीयर में सापेक्षिक रूप से सक्रिय नाइट्रोजन के विशाल भंडार का मुख्य स्रोत कौन सा है? ज्वालामुखी गतिविधियां, जीवाश्म ईंधन जलाना, अम्ल वर्षा या फिर वैश्विक उष्मन। किसका है? यह है ज्वालामुखी गतिविधियां, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। स्वमंडल में सापेक्षिक रूप से अक्रिय नाइट्रोजन के विशाल मंडल का मुख्य स्रोत ज्वालामुखी गतिविधियां हैं। नाइट्रोजन गैस की प्रतिशत मात्रा सभी गैसों से अधिक है, ठीक है। नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही वायुदाब पवनों की शक्ति तथा प्रकाश के परावर्तन का आभास होता है। क्षुद्र ग्रह एवं सूर्य के बीच के ग्रह कौन कौन से हैं? पूछा गया क्षुद्र ग्रह और सूर्य के बीच के ग्रह कौन कौन से हैं? तो ये हैं बुध, पृथ्वी, बृहस्पति, शनि। बुध, बृहस्पति, सॉरी बुध, पृथ्वी, बृहस्पति एवं शनि, ये क्या हैं? सूर्य और क्षुद्र ग्रह के बीच के ग्रह हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहते हैं? अपोजी, पेरीजी, अपसौर या फिर उपसौर। पूछा क्या गया है? एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहते हैं? तो बोलते हैं अपसौर। सी ऑप्शन करेक्ट है। उपसौर कुल किसको बोलते हैं? जब थोड़ी कम दूरी होती है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक ऊर्जा स्थानांतरण की प्रतिशत को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी नीचे, पारिस्थितिक दक्षता, पारिस्थितिक पिरामिड या फिर पारिस्थितिक उत्पादकता। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पारिस्थितिक उत्पादकता। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस अभिलक्षण को मानव प्रजातियों के वर्गीकरण हेतु प्रयोग नहीं किया जाता है? आँख, नाक, कान या फिर बाल। मानव प्रजातियों के वर्गीकरण हेतु किसका यूज नहीं किया जाता है? आँख का, नाक का, कान का या फिर बाल का। यह क्या है? कान है। कान के आधार पर आप वर्गीकरण नहीं कर पाते, कर सकते हैं मानव के प्रजाति का। आँख, नाक और बाल के आधार पर आप वर्गीकरण कर सकते हैं। विश्व में थल क्षेत्र की औसत ऊंचाई कितनी है? 840 मीटर, 900 मीटर, 950 मीटर या फिर 925 मीटर। थल क्षेत्र की औसत ऊंचाई विश्व में पूछा गया है, कितनी है? तो यह है 840 मीटर। ऑप्शन नंबर ए सही है। अपक्षय की प्रक्रिया का क्या बताती है? अपक्षय की प्रक्रिया क्या बताती है? घाटियों का पार्श्विक विस्तार, महाद्वीपीय शेल्फ का फैलाव, सेल सामग्री का खंडित होना या फिर सेल प्लेटफॉर्म का निर्माण। किसको बोलते हैं? ये बोलते हैं सेल सामग्री का खंडित होना। सी ऑप्शन सही है। ऊर्ध्वाधर संधियों में घुसने वाला और ठोस हो जाने वाला मैग्मा क्या कहलाता है? डाइक, सील, लैपोलिथ या फिर वैथोलिथ। तो क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं डाइक। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। पर्वत निर्माणकारी घटनाओं का सही कालक्रम क्या है? हर्सिनियन, कैलिडोनियन, चर्नियन या फिर अल्पाइन। हर्सिनियन, चर्नियन, अल्पाइन या फिर कैलिडोनियन। चर्नियन, हर्सिनियन, कैलिडोनियन या फिर अल्पाइन, या डी है चर्नियन, कैलिडोनियन, हर्सिनियन या फिर अल्पाइन। तो कौन सा क्रम है? यह है चर्नियन, कैलिडोनियन, हर्सिनियन और अल्पाइन। डी ऑप्शन सही है। महासागरीय जल में लवणता वहाँ अधिक होगी जहाँ वर्षण या फिर वाष्पीकरण से अधिक हो, वाष्पीकरण वर्षण से अधिक हो, वर्षण वाष्पीकरण के बराबर हो, या फिर डी है समुद्र में सतही प्रवाह अधिक आता हो। क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा वाष्पीकरण वर्षण से अधिक हो। ऑप्शन नंबर बी सही है। आइसोथर्म एक काल्पनिक रेखा है जो उन जगहों को जोड़ती है जहां पर समान होता है क्या? वायुमंडलीय दाब, सूर्यताप, वर्षा या फिर तापमान। तो किसको जोड़ती है? जहाँ पे क्या होता है? वायुमंडलीय दाब होता है ज़्यादा, सूर्यताप होता है, वर्षा होता है या फिर तापमान होता है। क्या हो जाएगा? तापमान। डी ऑप्शन सही है।
ध्रुवों की ओर ट्रोपोपाज की ऊंचाई कितनी, ऊंचाई क्या करती है? बढ़ती है, स्थिर रहती है, घटती है या फिर एक बिंदु पर अस्थिर रहती है। ध्रुवों की ओर ट्रोपोपाज की ऊंचाई क्या होती है? तो ये घटती है। सी ऑप्शन सही है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया उत्सर्जक और एक तरफ दिया उत्सर्जित तत्व। क्षय क्षयमान पादप से क्या होता है? हाइड्रोजन सल्फाइड उत्सर्जित होता है, यानी कि क्षयमान पादप हाइड्रोजन सल्फाइड। ए का तीन। ज्वालामुखी से क्या होता है? सल्फर, सल्फर ऑक्साइड। बी का चार। महासागर से क्या होता है? लवण स्प्रे। सी का दो। वनाग्नि से क्या होता है? Carbon monoxide. ए का तीन, बी का चार, ए का तीन, बी का चार किसमें दिया है? ए का तीन, बी का चार और सी का दो। ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, बी ही सही है। सबसे छोटे दांत किस मानव प्रजाति का गुण है? निग्रोइड, मंगोलाइड, काकेसाइड या फिर ऑस्ट्रेलाइड। किसका है? किसका गुण है ये? सबसे छोटे दांत किसका गुण है? यह गुण है मंगोलाइड का। ऑप्शन नंबर बी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? और स्थिति एक तरफ दिया स्थिति और एक तरफ दिया जनजाति। भूमध्यरेखीय वन क्षेत्र, घास के मैदान, पर्वतीय क्षेत्र या फिर मानसून प्रदेश। पूछा गया कौन सही सुमेलित नहीं है? तो जो भूमध्यरेखीय वन क्षेत्र है इसमें पिग्मी, सेमांग और सकाई जनजाति पाई जाती है। घास के मैदान क्षेत्र में मसाई और किर्गिज पाए जाते हैं, लेकिन पर्वतीय क्षेत्र में एल्यूत नहीं। एल्यूत क्या की जाती है? एल्यूत जो है उत्तरी अमेरिका की जनजाति है। तो सी वाला गलत है, बाकी ए, बी और डी करेक्ट हैं। मानसून प्रदेश में गोंड और संथाल पाए जाते हैं। चलिए, आइसो आइसोबो आइसोम्बो बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बना है? वोल्गा नदी, वोल्टा नदी, नील नदी या फिर नाइजर नदी। किस पर बना है? यह बना है वोल्टा नदी पर। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। विश्व के किस क्षेत्र में अवक्षालन की प्रक्रिया बड़ी तीव्र है? उष्णकटिबंधी में, शीतकटिबंधीय क्षेत्र में, शुष्क उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में या फिर मध्य अक्षांशीय प्रदेशों में। तो कहाँ पर है? यह है उष्ण आर्द्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में। ए ऑप्शन करेक्ट है। भारत उष्ण तथा उपोष्ण दोनों कटिबंधों में आता है, जहाँ अपक्षालन यानी कि लेटिजाइजेशन एक प्रभावी प्रक्रम है। वर्षा ऋतु के दौरान मूसलाधार वर्षा निक्षालन को प्रेरित करती है। निक्षालन बोलते हैं लीचिंग। ऑप्शन नंबर ए सही है। कोंकण रेलवे किस राज्य में से नहीं गुजरता है? गोवा, केरल, महाराष्ट्र या फिर कर्नाटक। तो कहाँ से नहीं गुजरता है? यह नहीं गुजरता है केरल से। बी ऑप्शन करेक्ट है। कहाँ कहाँ से गुजरता है? तो महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक से गुजरती है, केरल से नहीं गुजरता है।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? थारू टर्की, सेमांग यमन, मसाई पूर्वी अफ्रीका या फिर बद्दू मलेशिया। तो थारू कहाँ पाए जाते हैं? थारू पाए जाते हैं उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में, यानी कि भारत में। पहला वाला गलत हो गया। सेमांग, सेमांग पाए जाते हैं मलेशिया में, ये भी गलत है। मसाई, मसाई पाए जाते हैं पूर्वी अफ्रीका में, ये सही है। और बद्दू कहाँ पाए जाते हैं? बद्दू पाए जाते हैं अरब प्रायद्वीप यानी कि यमन तथा अरब में। तो ये सी वाला करेक्ट है, बाकी तीनों के तीनों सही गलत हैं। सूची एक को सूची दो से फिर से मिलाना, एक तरफ दिया जनजाति और दूसरी तरफ दिया उसके क्षेत्र। पिग्मी, पिग्मी कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है कांगो में। मसाई, मसाई अभी भी हमने देखा है कहाँ पाया जाता है? पूर्वी अफ्रीका या फिर मध्य अफ्रीका। मसाई पाया जाता है केन्या, सॉरी मसाई पाए जाते हैं केन्या और तंजानिया में। और टूटसिस, टूटसिस पाए जाते हैं मध्य अफ्रीका में। और बुशमैन कालाहारी रेगिस्तान में। ए का दो, बी का तीन, सी का चार। ए का दो, बी का तीन, सी का चार, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन भ्रंश रेखा कगार द्वारा कगार का दृढ़ आनुमानिक है? अध्यारोपित अपवाह, बार बार आने वाले बड़े भूकंप, स्क्रैप के साथ चिन्हित वास्तविक भ्रंश तल, चट्टान रोध और स्थलाकृतिक रूप से के बीच कमजोर सहसंबंध। क्या है? यह है चट्टान रोध और स्थलाकृतिक रूप से के बीच कमजोर सहसंबंध, that is D option correct है। निम्नलिखित चट्टानों में कौन रूपांतरित चट्टान का एक उदाहरण नहीं है? संगमरमर, शिस्ट, नीस या फिर ग्रेनाइट। कौन सा नहीं है? यह जो है ग्रेनाइट नहीं है, डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए आई होप आपको ये सेशन पसंद आएगा। सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।